नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ राहुल कुमार अफगानिस्तान में तालिबान कतले आम मचा रहा है और हर दिन नए शहरों पर कपजा कर अपनी ताकत में इजाफा कर रहा है अफगानिस्तान में जारी खूनी संगर्स के बीच तालिबान ने शुकरवार को अफगानिस्तान के दूसरे सबसे बड़े शहर कंधार प्रकपजा कर लिया है इस बिजभारत अमेरिका और चीन समित 12 देशों ने संजुत रास्ट और इरोपियों संग के परतिनीध्यों के साथ बड़ा फैसला लिया है फैसला ये है कि अफगानिस्तान में किसी भी ऐसी सरकार को मायता नहीं देंगे जो बंदू की नोग पर नियंतरन हासिल करना चाहती है युदगर देश में तालिबान की ओर से हो रहे लगातार हमले की बीच अमेरिकी विदेश विभाग ने ये बात कही है समाचार एंसी पीटी आई की माने तो अमेरिकी विद किरिया को तेज करने की जरूत है और वो इस बात पर सहमत हुए कि विद्षैन बलके माध्यम से अस्ताफित किसी भी सरकार को मानिता नहीं देंगे निर्प्राइस का ये ब्यान उस वक्त आया है जब तालिबान अफगाइस्तान में लगातार आगे बढ़ रहा है और काबुल खत्रे से बाहर दिख रहा है इसी कंधार में बीते दिनों तालिबानियों ने भारतिये फोटो जर्नलेस्ट दनीश की हत्या कर दी थी कंधार पर कपजा करने से पहले गुरुवार को तालिबान ने दो और प्रांति राजधानी गजनी और हेरात पर भी कपजा कर लिया था तालिबानी लड़ा के काबुल से महज 90 क्रिमिटर दूर है इस तरह से आतंगवादी संगठन अब तक 12 प्रांति राजधानियों पर कब जा कर चुका है इस खबर में इतना ही बाकी खबुकली बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ